जलकुंभी का नियंत्रण मैनुअल, मैकेनिकल, केमिकल एवं बायोलॉजिकल कंट्रोल की विधियों से किया जा सकता है। मैनुअल और मैकेनिकल विधियाँ बहुत अधिक खर्चीली विधियाँ हैं। वहीं केमिकल विधि से पर्यावरण दूषित होने का खतरा होता है। अतः हमें एक ऐसी विधि की ज़रूरत है जो फूलों को बनने से रोके और पर्यावरण हितैषी होने के साथ साथ सस्ती और स्वचालित भी हो। ऐसी विधि केवल जैविक नियंत्रण विधि ही हो सकती है। ऐसे तालाबों और झीलों में जहाँ पानी का बहाव नहीं होता है और पानी वर्ष भर भरा रहता है, वहाँ जलकुंभी का जैविकीय विधि द्वारा नियंत्रण किया जा सकता है। इस विधि में केवल जलकुंभी को ही खाने वाले एक कीट का उपयोग किया जाता है। यह कीट न्यूकैटिना प्रजाति का है, जिसे ब्राज़ील से ही भारत में आयात किया गया है। इस कीट की यह विशेषता है कि यह भूखा मर जाएगा, लेकिन किसी और दूसरी वनस्पति को नहीं खाएगा। यह सिर्फ़ जलकुंभी को ही खा सकता है। जलकुंभी से ग्रसित तालाबों और झीलों में इस कीट को अधिक से अधिक छोड़ना चाहिए। अगर एक एकड़ के तालाब में केवल एक हज़ार कीट भी छोड़ दें तो यह कीट धीरे धीरे वहाँ प्रजनन कर अपनी संख्या लाखों में बना लेते हैं। छोड़ने के आठ से दस महीनों के अंदर यह जलकुंभी में फूलों के बनने की प्रक्रिया को रोक देते हैं। इसकी और अधिक संख्या बढ़ने पर जलकुंभी के पौधों पर ऊपर से नीचे की ओर सूखने लगते हैं। इस कीट के ग्रब्स, जिन्हें हम आम भाषा में लार्वा भी कहते हैं, जलकुंभी के पिटियोल अथवा तनों के ऊतकों का भक्षण कर उन्हें खोखला करने लगते हैं। वयस्क कीट पौधे की बढ़वार कलिकाओं को खाकर नष्ट कर देते हैं, जिससे फूलों का उत्पादन बंद हो जाता है और पौधे की बढ़वार भी रुक जाती है। लार्वा और वयस्कों के संयुक्त आक्रमण से पौधे छोटे छोटे होकर एवं सूख कर पानी में ही डूबकर मर जाते हैं। धीरे धीरे 20 से 36 महीनों में पूरा बड़े से बड़ा तालाब या झील भी जलकुंभी से मुक्त हो जाता है। भविष्य में यदि पहले से उत्पन्न बीजों द्वारा या कुछ टूटे हुए पौधों द्वारा जलकुंभी का पुनः आक्रमण हो जाता है तो यह कीट पुनः अपना जीवन चक्र शुरू कर जलकुंभी को नष्ट करने लगता है। इस तरह यह स्वचालित, सस्ती एवं पर्यावरण हितैषी विधि है, जिसका मित्रों हमें अधिक से अधिक उपयोग करना चाहिए। आपने यह वीडियो ध्यानपूर्वक देखा, इसके लिए धन्यवाद।